सो, हमारा लिब्रास के लिए अगर हम देखें कि अगस्त का मंथ कैसे जाने वाला है तो उनके लिए Health के लिए आया है सेवन ऑफ पेंटिकल्स, उनकी Wealth के लिए आया द हीरोफेंट और उनके रिलेशनशिप के लिए आया है टू ऑफ कप्स। तो इनकी Health में जो सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है ये शो कर रहा है कि आप अपनी Health को ये सोचकर ख़राब कर देते हैं कि आपके पास बस इतना है और दूसरों के पास इतना है, जबकि आपको ये सोचना चाहिए आपके पास जितना है आप उससे और कैसे इतना बना सकते हैं, आप कैसे अपने रिसोर्सेज को प्रॉपरली यूज़ करके और अपनी लग्जरीज ये सब क्रिएट कर सकते हैं। आपके पास सारी एबिलिटीज़ हैं, ईश्वर ने आपको सब कुछ दे रखा है, तो आपको दूसरों के पास क्या है देख के परेशान नहीं होना है। आपको ईश्वर ने क्या दे रखा है आपको उसको देख के चलना है। अननेसेसरी अगर आप दूसरों को देख के परेशान होंगे, उनसे जेलस होंगे, या हमेशा आपको अपनी चीज़ बस कम दिखेगी, तो आप हमेशा परेशान रहेंगे, आपका मूड स्विंग्स रहेगा, आपको एंग्जाइटी रहेगी, आपके पास जो भी होगा आपको कभी उस चीज़ की खुशी नहीं मिलेगी। तो आपको यही करना चाहिए कि आपके पास जो है उसमें इतना अच्छे से अपनी मेहनत कर दें कि आप बहुत कुछ पा सकते हैं। आपको बहुत ईश्वर की ब्लेसिंग है, आप सब कुछ कर सकते हैं। सेकंड है आपका द हीरोफेंट कार्ड, ये आपके लिए आया है आपके Wealth में। तो ये जो कार्ड है आपके लिए निकला है, ये दिखाता है कि आपके पास बहुत सारी विस्डम है। आपके पास बहुत लोग आते हैं आपसे एडवाइस लेने के लिए, आपसे सजेशन लेने के लिए, और आप बहुत लोगों की प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन भी निकाल सकते हैं। आपके पास बहुत सारी प्रॉब्लम्स का समाधान भी है। आप में ऐसी डिवाइन पावर्स हैं, शक्तियाँ हैं कि लोग आपके पास जब गाइडेंस लेने आते हैं तो उनके काम करने बन, काम बनने लग जाते हैं, क्योंकि आपके पास सबके लिए सॉल्यूशन है। तो तीन चीज़ों का, जैसे आप क्रिएट करना भी जानते हैं, आप प्रिजर्व करना भी जानते हैं, आप किसी चीज़ को डिस्ट्रक्ट करना भी जानते हैं, जो आपके यहाँ प्लस साइंस हैं आपके। तो आप बहुत विस्डम से इंसान भरे हुए इंसान हैं, और आपके पास कोई छोटी उम्र का आए, कोई बड़ी उम्र का आए, आप सबको गाइडेंस दे सकते हैं। तो आप ऐसी चीज़ में जा सकते हैं जहाँ आप काउंसलिंग कर सकते हैं, कोई आपसे करियर गाइडेंस लेने आए या किसी और तरह की सजेशंस लेने आए, चाहे आ, कोई भी ऐसी चीज़ जो जहाँ पे गाइडेंस की, काउंसलिंग की ज़रूरत है, तो आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं। आपको करके देखना भी चाहिए।
तो आपको लगता है कि जिस जगह पे जहाँ गाइडेंस की ज़रूरत होगी आप उनको वो देंगे, तो ये चीज़ आपके Wealth का मीडियम भी बन सकती है। जैसे कि आपको लगता है कि आ, ये काम करने से, ये बनने से या लॉयर बनने से या कुछ भी ऐसी चीज़ करने से आपको आ, अच्छी Wealth, अच्छा सब मिल सकता है। आपकी काउंसलिंग से, आपकी गाइडेंस से आप किसी को रास्ता दे सकते हो। आप किसी ऐसी जॉब में भी जा सकते हो जहाँ पे आपको काउंसलिंग का काम हो। कोई जॉब आप छोड़ना चाहो, कोई आपसे करियर को लेके बात करना चाहे तो कर सकते हैं। तो अप टू you कि आप अगर अपने लिए जानना चाहते हैं कि आपको ये काम करना चाहिए या ये काम नहीं करना चाहिए, जॉब करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, तो आपके पास लोग गाइडेंस के लिए आते हैं और आप खुद को भी गाइड कर सकते हैं because आप में बहुत गाइडेंस है ऑलरेडी, विजडम बहुत है। तो जो भी आपकी गाइडेंस को सुनता है वो बहुत ज़्यादा you know तरक्की करता है, ग्रोथ होती है उसकी। और कुछ गाइडेंस आपको अपने लिए भी फॉलो करनी है। आप अपने ऊपर पूरा भरोसा रखो कि जो गाइडेंस आप दूसरे को दे रहे हो, अगर वही आप अपने लिए भी करोगे तो वो आपको फ़ायदा देगी, ठीक है। तो आपको ऐसे काउंसलिंग ऐसी चीज़ों में जहाँ पर आपको Wealth प्राप्त हो। थर्ड आपके लिए जो रिलेशनशिप का कार्ड आया वो है टू ऑफ कप्स, जो कि बहुत अच्छा कार्ड है। आपके रिलेशनशिप आपके स्पाउस से, आपके पार्टनर के साथ बहुत अच्छे हैं। आप लोगों के बीच में एक बैलेंस है, इक्वल गिव एंड टेक है। आप लोगों के पास ब्लेसिंग्स भी है एंजल्स की। प्लस आप लोगों को कभी-कभी बैलेंस बनाए रखने के लिए कुछ आउट ऑफ द वे भी काम करने पड़ सकते हैं, क्योंकि आप दोनों लोग किसी चीज़ के लिए तैयार हों लेकिन आप एक्शन नहीं ले पा रहे हो, तो आप एक्शन ले सकते हो। आपको पूरी डिवाइन ब्लेसिंग्स है उन एक्शंस को लेने की। बाकी अगर आप चाहें तो आप अपने कुछ चक्रा की हीलिंग भी कर सकते हैं, जैसे कि आपका जो Health से रिलेटेड था, अगर आप अपने रूट चक्रा पे फोकस करेंगे तो आपको बहुत मदद मिलेगी उसमें। प्लस आप अगर अपना सेक्रल चक्रा पे भी ध्यान दें तो उसमें भी आपको हेल्प होगी। प्लस आप क्राउन चक्रा पे भी काम करिए, क्योंकि आपकी विजडम आपको भी गाइड कर पाएगी ताकि आप Wealth अच्छे से कमा सकें, आप सोच समझ सकें कि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना, क्या चीज़ आपको फ़ायदा देगी, क्या चीज़ आपकी Health के लिए अच्छी रहेगी। तो आप इस पे भी ध्यान दे सकते हैं। तो अपना ध्यान रखिए, टेक केयर।